न गुड़, न चीनी, न दूध, न कोई मिल्क पाउडर बनाएंगे बिल्कुल नेचुरल हर्ब के साथ। आज हम हेल्दी और टेस्टी तीन प्रकार की चाय, बहुत ही बेनिफिट्स हैं इसके, मैं आगे वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगी, तो पूरा वीडियो ज़रूर वॉच कीजिए। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हम ले रहे हैं यहाँ पे दो प्रकार के फूल। एक तो है गुड़हल का फूल यानी कि हिबिस्कस फूल, और दूसरा है ये शंखपुष्पी अपराजिता, या फिर यहाँ पे कहते हैं हमारे यहाँ पे इसे बिस्कांता का फूल। तो ये आपके घर में इसे क्या कहते हैं ज़रूर बताइएगा। और ये जो रेड वाला है ये है गुड़हल का फूल। गुड़हल का फूल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आपके गुड़हल के फूल का सेवन करने से आप बचा सकते हैं अपने आप को डायबिटीज़, कैंसर, हृदय रोग जैसी गंभीर बीमारियों से आप अपने आप को बचा सकते हैं। इसके साथ ही इसके फ़ायदे और भी ज़्यादा है। आप बालों के लिए, आपके स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और आपको अब करना क्या है, गुड़हल के फूल को पेड़ से तोड़ लेंगे और इसके जो पीछे की डंडियाँ है ना, इसे और आगे की लीव्स को हम निकाल देंगे, जैसे कि आप वीडियो पे देख पा रहे हो। और इसमें मिलने वाले जो प्रोटीन है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं हमारी बॉडी के लिए। Carbohydrates, protein, vitamin C, calcium, iron, vitamin B complex पाए जाते हैं गुड़हल के फूल में, जो कि आपकी खूबसूरती में चार चांद लगा देते हैं। साथ ही साथ बालों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो इनकी लीव्स को हमने तोड़ लिया, पीछे की डंडियों को भी तोड़ लिया, इसे साइड में रख देते हैं। अब आते हैं विश्वकांता यानी कि अपराजिता अपराजिता के फूल की बात करते हैं। तो अपराजिता का जो फूल होता है उसके पीछे की लीव्स को हमें तोड़ देना है, क्योंकि इसका हमें इस्तेमाल नहीं करना है। अब आते हैं इसके बेनिफिट्स के बारे में। अपराजिता का जो फूल होता है वो नर्वस सिस्टम को रिलैक्स करने में मदद करता है, साथ ही माइंड को शांत रखता है। इसके साथ ही एंग्जाइटी ज़्यादा होती है जिसे, उन्हें भी बहुत इसका सेवन करना चाहिए, उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। याददाश्त को तेज़ करता है। साथ ही साथ नेचुरल जो आपका जो वायरल फीवर होता है उसके लिए भी आप इसकी tea बनाकर पी सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करता है। गले के लिए, पेट के लिए, लीवर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो चलते हैं इसकी चाय बनाते हैं। एक पतीले को मैंने रखा गैस पे। अब यहाँ पे हम एक गिलास पानी डालेंगे और इसके साथ ही डालेंगे हम यहाँ पे हमारे ये जो अपराजिता के फूल है ना, इन्हें डाल देंगे। जैसे कि मैंने बताया ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। अब इसमें क्या करना है, एक टुकड़ा यानी कि आधा इंच के टुकड़े को, यानी कि अदरक के टुकड़े को हमें इसमें कद्दूकस करके या कूट के डाल देना है और इसको पका लेंगे दो बॉयल आने तक। आप देखेंगे जैसे ही इसका इसमें बॉयल आएगा, इसका कलर जो है ना निकल जाएगा, बिल्कुल पानी का जो कलर होता है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा। बिल्कुल नेचुरल कलर से आज हम बनाएंगे ये हमारी चाय, बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब इसे हमें छान लेना है। छानने के बाद में आप इसका कलर देखिएगा, बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही नेचुरल है। अब हमें क्या करना है, इसमें शहद एक चम्मच डालेंगे और इसके साथ ही डालेंगे हम यहाँ पे आधी चम्मच के करीब नींबू का रस। इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद में हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे देखिए हमारी जो अपराजिता की चाय बनके तैयार हो गई है।
अब बना लेते हैं हम गुड़हल के फूल की चाय। तो उसी प्रकार पतीले में पानी हम एक गिलास लेंगे, साथ ही गुड़हल के फूलों को डाल देंगे और आधा इंच करीब अदरक के टुकड़े को भी हम यहाँ पे कद्दूकस करके डालेंगे। साथ
इसमें हमें आधा इंच के टुकड़े को कद्दूकस करके डाल देना है और इसे भी हमें तब तक पकाना है जब तक कि आपके जो फूल है उसका कलर नहीं निकल जाता और आपके जो पानी आपने डाला उसका कलर चेंज नहीं हो जाता। तो यहाँ पे हम इसे एक से दो बॉयल होने तक पका लेंगे। जैसे ही इसका कलर चेंज होता है वैसे ही हम इस पतीले को निकाल लेंगे और कप में छान लेंगे। गाइस, इसमें जो विटामिन, कैल्शियम, आयरन, विटामिन और बी कॉम्प्लेक्स पाए जाते हैं वो आपकी खूबसूरती में चार चांद लगा देते हैं। काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं बालों के लिए, तो आप सभी जानते हैं, त्वचा के लिए भी, स्किन के लिए आप सभी जानते हैं कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो ये देखिए बिल्कुल नेचुरल हर्ब है, बिल्कुल इसमें कलर या किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं हुआ है। यहाँ पे भी वन टीस्पून के करीब हम शहद और नींबू का रस ऐड करेंगे। जितना भी आप पीना चाहें मीठा उस हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं इस चाय का कलर कितना नेचुरल और कितना बिल्कुल परफेक्ट कलर आया है। इसे साइड में रख लेते हैं। अब हम बनाने जा रहे हैं हमारी तीसरी चाय। तीसरी चाय भी आपके लिए जो है ना बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स और फ़ायदे लाती है। इसे बनाने के लिए भी हमें एक पतीले पे एक गिलास पानी डालना है, साथ ही हम थोड़ी सी लीव डालेंगे तुलसी की, और इसके साथ ही हम लेंगे यहाँ पे एक दालचीनी का टुकड़ा और इसके साथ ही लेंगे हम जायफल। जायफल को कद्दूकस कर लेंगे, बिल्कुल थोड़ा डालना, चुटकी भर डालना, इससे ज़्यादा मत डालिए क्योंकि जायफल काफ़ी गर्म होता है। और इसके साथ ही अब हम डालेंगे आधा इंच के करीब अदरक का टुकड़ा, इसे भी कद्दूकस करके डाल देंगे। इसके साथ में ही हम इसे एक से दो बॉयल आने तक हम पका लेंगे। हो सकता है कि आप में से कई लोग इस चाय को पीते भी हों क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये बहुत पसंद होती है। तो यहाँ पे हमने जो चाय बनाई है वो जिंजर tea है, बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। ये पक चुकी है, अब इसे भी हम कप में छान लेते हैं। इसके बाद में आप इसका नेचुरल कलर देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स है। अगर आपके घर में किसी को खांसी या गले में कोई शिकायत है या पेट में दर्द है या हाजमा ख़राब है तो आप इस जगह पे आप इस चाय का सेवन कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए ये तीनों चाय आप। जिंजर tea में भी अब हम मिलाएंगे वन टीस्पून के करीब शहद और साथ ही लेमन जूस। इसे डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और साथ ही साथ मैं इसके बेनिफिट्स बता देती हूँ कि अगर आपके घर में किसी को खांसी जुकाम है तो आप उस समय भी इसे दे सकते हैं। साथ ही पेट में दर्द हो या गैस की प्रॉब्लम हो या बदहजमी हो या फिर खट्टी डकारें आती तो उस जगह पे आप उस समय पे आप इस चाय को बना के पीछे आपको काफ़ी ज़्यादा रिलीज फील होगा और काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा भी मिलेगा। खांसी में भी ये काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होती है। अगर खराश वगैरह हो तो भी आपके लिए काफ़ी उपयोगी है। तो एक बार आप इन सारी चाय को एक बार ज़रूर यूज़ कीजिएगा। ये ट्रायल और टेस्टेड है क्योंकि मैं स्वयं इसका सेवन करती हूँ। ये सारी चाय मैं खुद पीती हूँ और काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स भी मुझे मिले हैं। इसके साथ ही मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब मेरी बेटी हुई थी तो उसके बाद में मेरे हेयरफॉल बहुत ज़्यादा हो गया था, साथ ही साथ मेरे चेहरे पे झाइयाँ भी आ गई थी। तो यहाँ पे जो गुड़हल की चाय है उसका सेवन मैंने किया, उससे मुझे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिला। साथ ही साथ जो जिंजर tea है वो अक्सर करके मैं बच्चों को देती हूँ क्योंकि उनको अक्सर करके सर्दी जुकाम या पेट में प्रॉब्लम होती ही रहती है।
तो ये बिल्कुल ट्रायल और टेस्टेड हैं गाइस। और मैं
मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी को आगे से आगे शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्यारा प्यारा सा अपना कमेंट मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिए, ऑल का बटन दबा दीजिए ताकि आपको मेरी नई नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन मिल सके। और आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि मैं आगे आपके लिए क्या बनाऊं। गाइस बहुत ही नेचुरल हर्ब से बनी, इसमें चीनी, दूध या मिल्क पाउडर या चाय पत्ती का कोई भी यूज़ नहीं है। बहुत ही फ़ायदेमंद है। एक बार आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, यकीन मानिए हंड्रेड वन परसेंट गारंटी कि आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। Thank you so much.